hello doston, मैं हूं हुसैन, इस चैनल का होस्ट और आपका दोस्त। तो जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देखा ही होगा और थंबनेल से आप लोगों ने देखते ही समझ लिया होगा कि आज हम लोग सबक चार का question answer और नोट्स dekhenge. तो चलिए वक्त ज़ाया ना करते हुए शुरू करते हैं। हमारा सबक चार, सबक का नाम है kaul ka pass और जिस जिसको लिखा है munshi prem chand ने। तो मश्क एक की तरफ आते हैं। मश्क एक में हमारा है सवाल के जवाबात। तो पहला क्वेश्चन, अकबर किस ख़ानदान का बादशाह था? तो इसका जवाब होगा अकबर मुग़ल ख़ानदान का बादशाह था। ठीक है। दूसरा क्वेश्चन हमारा है, राजपूतों के उस सरदार का नाम क्या था? वो जंगल में क्यों छुप गया था? तो आंसर देखिए, राजपूतों के उस सरदार का नाम राणा प्रताप सिंह था। वो अपने बाल बच्चों की व अपनी जान बचाने के लिए जंगल में छुप गया था। ठीक है। तीसरा क्वेश्चन हमारा, रघुपत ने पहरेदार की मदद किस तरह की? तो आंसर देखिए इसका, रघुपत ने पहरेदार से अपने वापस आने और वक्त पर काम आने का अपना वादा पूरा किया और अफसर से पहरेदार को छोड़ने की दरख्वास्त करके उसकी मदद की। चौथा क्वेश्चन हमारा, अकबर रघुपत की किस बात से मुतासिर हो गया? तो इसका आंसर है अकबर रघुपत की बहादुरी और ईफाए वादा से मुतासिर हो गया। लास्ट क्वेश्चन हमारा है, अकबर ने रघुपत का दिल किस तरह जीत लिया? तो इसका आंसर है अपनी दरिया दिली से। रघुपत और पहरेदार को आज़ाद करके अकबर ने रघुपत का दिल जीत लिया। तो यहाँ पे हमारे question answer कंप्लीट होते हैं और मश्क दो में आते हैं। मश्क दो में है हमारा lafzon se jumle banaiye। ठीक है। तो पहला है हमारा सल्तनत। सल्तनत का है अकबर बादशाह की सल्तनत बहुत दूर तक थी, है ना, क्योंकि अकबर बादशाह की जो सल्तनत थी वो बहुत दूर तक थी। ठीक है। दूसरा है हमारा फ़ौज। फ़ौज का अगर हम लोग जुमलों में इस्तेमाल करेंगे तो क्या करेंगे, मुग़लों की बहुत बड़ी फ़ौज थी। तीसरा है हमारा पहरेदार। पहरेदार को जुमलों में बनाएंगे, पहरेदार बाहर पहरा दे रहे हैं या पहरेदार पहरा दे रहे हैं। ठीक है। नज़ीर, नज़ीर की जुमलों में हम लोग बनाएंगे, इस मुसीबत से निकलने की कोई नज़ीर सोचो। या अगर यहाँ पे तदबीर होता तो इसका भी जुमला में हम लोग इसी तरह बनाते, इस मुसीबत से निकलने की कोई तदबीर निकालो या सोचो। नेक्स्ट हमारा है कसूर। कसूर का जुमलों में इस्तेमाल करेंगे तो इस हादसे में मेरा कोई कसूर नहीं है। ठीक है, मश्क दो भी हमारा कंप्लीट होता है और मश्क तीन में आते हैं। मश्क तीन में है हमारा khali jagah भरना। यहाँ पे दिए दिए हुए हैं khali jagah में ये जो वर्ड्स हैं इन्हीं को khali jagah में आपको भरना है। तो पहला है हमारा, पहले में हमारा आएगा अकबर बादशाह मुग़लों का बहुत मशहूर बादशाह था। दूसरा है हमारा राजपूतों के एक सरदार का नाम रघुपत था। ठीक है, तीसरा है हमारा बीवी ने कहा ऐसा करो दूसरे दरवाजे से निकल जाओ। डैश में आप लोगों को ये सब भरना है। दूसरे दिन सिपाही रघुपत और पहरेदार को मैदान में लाए, यानी रघुपत और पहरेदार को मैदान में कौन लाए तो सिपाही लाए। ठीक है, जो आदमी अपने वादे के पक्के होते हैं खुदा हमेशा उनकी मदद करता है। मश्क तीन भी हमारा कंप्लीट होता है और मश्क चार में आते हैं वाहिद जमा देखते हैं, यानी वाहिद की जमा और जमा की वाहिद। तो पहला है हमारा अफवाज। अफवाज जो है वो जमा है और इसकी वाहिद होगी फ़ौज। नज़ायर जो है वो जमा है और इसकी वाहिद होगी नज़ीर। अगर यहाँ पे तदाबीर होता तो तदबीर। ठीक है, इमदाद मदद जो है वो है वाहिद और इमदाद जो है जमा। मुल्क जो है वाहिद है और ममालिक जो है वो जमा है। सफ़र जो है वो वाहिद है और इस्फ़ार या असफ़ार जो है वो जमा है। मश्क पाँच में आते हैं, जल्दी से देख लेते हैं। मश्क पाँच में हमारा मुज़क्कर से मुअन्नस और मुअन्नस से मुज़क्कर बनाइए। मुज़क्कर का मतलब होता है मेल और मुअन्नस का मतलब होता है फ़ीमेल। तो बादशाह जो है वो मुज़क्कर है और इसकी मुअन्नस होगी मलिका। घोड़ा जो है वो मुज़क्कर है और घोड़ी जो है मुअन्नस है। लड़का जो है वो मुज़क्कर है और लड़की जो है वो मुअन्नस है। औरत जो है वो मुअन्नस है और मर्द जो है वो मुज़क्कर है। बेटी जो है वो क्या है, मुअन्नस है और बेटा जो है वो मुज़क्कर है। मश्क छः में आते हैं जल्दी से और मुहावरों को जुमलों में इस्तेमाल करना देख लेते हैं। पहला है हमारा पाँव उखड़ना। पाँव उखड़ने का मतलब होता है हार का एहसास होना। तो इसको जुमलों में अगर बनाएंगे तो क्या बनाएंगे देखें, अकबर की फ़ौज के आगे दुश्मन के पाँव उखड़ गए। दूसरा हमारा है ढारस बंधाना। इसका मतलब होता है तसल्ली होना। जब मैंने अपने दोस्त को समझाया तो उसकी ढारस बंधी। तीसरा है हमारा कौल देना। कौल देने का मतलब होता है वादा करना।
तो इसका जुमलों में इस्तेमाल करेंगे तो इंसान को कौल देकर उससे फिरना नहीं चाहिए। चौथा है हमारा दिल भर आना, इसका मतलब होता है गमगीन होना। तो इसका जुमलों में इस्तेमाल करेंगे तो एक यतीम को देखकर मेरा दिल भर आया। पांचवा हमारा पांचवा है हमारा फूला ना समाना, इसका मतलब होता है बहुत खुश होना। तो अगर इसको जुमलों में इस्तेमाल करेंगे तो अव्वल नंबर से कामयाब होने पर अहमद फूला ना समाया। सातवां देख लेते हैं, लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखिए, यानी वर्ड अपोजिट। तो सच्चाई इसका अपोजिट होगा झूठ, दुख का अपोजिट होगा सुख, बहादुर का अपोजिट होगा बुज़दिल, कैद का अपोजिट होगा आज़ाद, दुश्मन का अपोजिट होता है दोस्त और मोहब्बत का अपोजिट होता है नफ़रत। मश्क आठ में आइए जल्दी से हम लोग देख लेते हैं इसमें ख़ास और इसमें आम अलग अलग लिखना है। तो अकबर जो है वो इसमें ख़ास है, बादशाह जो है वो इसमें आम है, बहादुर जो है वो इसमें आम है, रघुपत जो है वो इसमें ख़ास है, बेटा जो है इसमें आम है, राजपुताना जो है वो इसमें ख़ास है और घोड़ा जो भी घोड़ा जो है वो भी इसमें ख़ास है। तो दोस्तों वीडियो यहाँ पे आप बहुत लंबी हो रही है तो इसलिए kaul ka pass का ख़ुलासा जो है वो अगली video में इंशाअल्लाह आपको मैं ज़रूर दे दूँगा। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें। तो चलिए फिर नेक्स्ट video में जल्दी आपसे मुलाकात करते हैं। तब तक के लिए खुश रहें, सलामत रहें और पढ़ते रहें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।